हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग Centre Of Mass का लेक्चर नंबर सिक्स पढ़ने जा रहे हैं, जो कि motion of centre of mass जो हम लोगों ने लेक्चर नंबर फाइव के अंदर पढ़ा था वो था पार्ट वन। ये जो लेक्चर है बच्चों लेक्चर सिक्स, वो motion of centre of mass का Part -2 होगा। तो जो भी बच्चों ने अगर नहीं देखा है आपने पार्ट वन वीडियो, तो सबसे पहले यूट्यूब में टाइप कर लीजिए motion of centre of mass part one Physics Linx और वो वीडियो देख लीजिए, ताकि जो है ना, क्योंकि टॉपिक्स कनेक्टेड है एक दूसरे से, सारे कॉन्सेप्ट्स और ट्रिक्स इंटर रिलेटेड है, वो देखा हुआ रहेगा तो इसमें मजा कुछ और आएगा पढ़ने में, नहीं तो फिर थोड़ा सा आधा अधूरा समझ में आएगा बच्चों। ठीक है, चलिए तो उसको देख लीजिए और उसके बाद हम लोग यहाँ से देखिए कंटिन्यू करते हैं। ये हम लोगों ने लेक्चर फाइव के अंदर ना पार्ट वन वाला वीडियो में देखा था कि motion of centre of mass को थ्री टाइप्स में हम लोग स्टडी कर रहे हैं। क्या क्या है ये? Type one, type two, type three. Type one है centre of mass is at rest, type two centre of mass is moving with uniform velocity, और तीसरा है centre of mass is moving with constant acceleration. जो पिछले लेक्चर में हम लोगों ने देखा वो सिर्फ और सिर्फ टाइप वन का केस वन के बारे में स्टडी किया था, है ना। जान भी रहे होंगे कि अगर एक्सटर्नल फोर्स ना लगे तो एकदम शॉर्ट में कैसे समझ सकते हैं। घर है पूरा, इसको सिस्टम मानते हैं, इसका कहीं ना कहीं Centre Of Mass होगा। अगर घर के बाहर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा तो Centre Of Mass कभी एसेलरेट नहीं कर सकता है। सारे रीजन के साथ हमने देखा है पीछे, ठीक है। तो एसेलरेशन हो गया जीरो, यानी कि अगर एक्सटर्नल फोर्स ना लगा सिस्टम पर तो Centre Of Mass का acceleration zero. Acceleration of centre of mass zero से हम दो चीज समझते हैं, ये क्या, एक तो या तो Centre Of Mass रेस्ट में होगा या it is moving with constant velocity. तो अभी देखेंगे ये सब। तो अभी हम इसमें आते हैं। रेस्ट में होने का मतलब क्या है, कोई चीज रेस्ट में है यानी कि उसका पोजीशन चेंज ही नहीं हो रहा है, या उसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, भाई रेस्ट में है तो फाइनल भी क्या होगा, जीरो। तो सिर्फ अगर पोजीशन हो fixed that is case one, और अगर रेस्ट का मतलब कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो, ठीक है, तो ये हो जाएगा केस टू। ये हम लोगों ने पूरा पढ़ा लेक्चर फाइव के अंदर। और क्यों बोलो सर इतना हम लोग सिर्फ एक ही केस एक ही लेक्चर में क्यों पढ़े, क्योंकि सबसे ज्यादा सवाल फ्रेम इसमें होते हैं, अच्छा से कॉन्सेप्ट भी समझना होता है, सब इसमें है और इसका बस एक्सटेंशन है ये, ठीक। तो आज हम लोग पढ़ेंगे केस टू कि वेलोसिटी क्या होगा, जीरो, समझ में आता है। तो सिंस आरसीएम फिक्स्ड में कैसे किए थे, डेल्टा आरसीएम हो जाएगा zero, no change. Since delta RCM zero तो कैसे लिखते हैं, M one delta R one plus M two delta R two plus dot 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 M N delta R N. Since zero है तो पता है ये क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर, ठीक है। पूरा हम लोगों ने देखा बहुत सारे वेरिएशन, और एच सी वर्मा सर के भी जो बुक के अंदर जितना भी सवाल है हम लोगों ने मैक्सिमम सवाल को देखा, ठीक, आज भी देखेंगे। रेस्ट का मतलब इनिशियल वेलोसिटी जीरो, अगर इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो फाइनली भी क्या होगा, जीरो ही होगा, क्योंकि वो रेस्ट में ही है, है ना, चल ही नहीं रहा है। चेंज इन वेलोसिटी क्या हो जाएगा, डेल्टा वीसीएम, ये हो जाएगा क्या, zero. How to find delta VCM zero, देख लो बिल्कुल सिमिलर पैटर्न पे, तो ये हो जाएगा M one delta V one plus M two delta V two plus dot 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 M N delta V N जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर। ठीक है, तो आज हम लोग इस पर सॉल्व करेंगे। ठीक है, सवाल। अच्छा, एक चीज और है कि यूसीएम जीरो होगा initial velocity of the centre of mass. Centre of mass निकालने के लिए पता है उसमें दो पार्टिकल तीन पार्टिकल हो सकते हैं, तो कैसे हम तुरंत आइडेंटिफाई करेंगे? तो बोले आइडेंटिफाई करने के लिए देखो क्या है, यूसीएम है ना, तो यूसीएम कैसे निकलता है, तो हम लोग जानते हैं जैसे वीसीएम का formula m1 v1 plus m2 v2 divided by m1 plus m2। तो यूसीएम क्या हो जाएगा, initial velocity of the centre of mass निकालने का तरीका m1 u1 plus m2 u2 divided by m1 plus m2। तो ये तरीका होगा कि Centre Of Mass के अंदर जो भी पार्टिकल है, कितने बॉडी से आप देख लीजिए, क्या उसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। अगर सबका इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, जीरो है, हेंस समझ लीजिए कि यूसीएम क्या हो जाएगा, जीरो। और अगर यूसीएम जीरो हुआ तो धड़ाक से हम ये लाइन लिख सकते हैं। समझ में आ रहा है सब? ठीक है, चलिए देखते हैं सवाल से, है ना, काउंटर करते हैं। क्या है, motion of centre of mass type one का केस टू। देखिए, find the speed of the trolley. एक ट्रॉली है, एक मैन है 60 केजी का, ट्रॉली 20 केजी का है। बोलता है क्या, find the speed of the trolley after the man jumps from a trolley. Man jump करेगा ट्रॉली से with a speed of 3 metre per second relative to ground. Point to be noted है कि एक बार जंप कर रहा है with respect to ground in horizontal direction. ठीक, मैंने क्या किया आप लोग के लिए यही सवाल उठा के डाला है, लेकिन हल्का सा चेंज कर दिया कि 3 मीटर पर सेकेंड से जंप करता है रिलेटिव टू ट्रॉली। तो यही दो तरह से वेरिएशन सवाल होता है, है ना, और कोई वेरिएशन होता ही नहीं है। बस चाहे यहाँ आदमी रहे यहाँ आदमी रहे, जो भी कूदेगा दो तरीके से वेलोसिटी उसका विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड देता है और दूसरा है विथ रेस्पेक्ट टू ट्रॉली या विथ रेस्पेक्ट टू प्लेटफॉर्म, ऐसा कुछ। कैसे बनाएंगे दोनों सीख लेते हैं ताकि हर सवाल हमारा सॉल्व हो जाए। ठीक, चलिए देखते हैं करना क्या है भाई। बोले कि देखो ये पूरा मानते हैं एक सिस्टम, सिस्टम के अंदर दो बॉडी है, इसका भी इनिशियली रेस्ट में है, ये भी इनिशियली रेस्ट में है, यानी ऐसा ही पता चल गया कि यूसीएम क्या है, जीरो। जैसी यूसीएम जीरो है समझ में आ रहा है हम लोग करें क्या, डेल्टा वीसीएम डायरेक्ट जीरो कर देंगे। ठीक, समझ में आ रहा है। उसके बाद लिखना चालू। अच्छा, लेकिन उसके पहले एक और चीज़ कि सिंस अगर इसको हमने जैसे सिस्टम माना तो सिस्टम पर देखे बाहर से एक्सटर्नल ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है वर्टिकल मतलब वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में, यहाँ पर नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है मैग्नीट्यूड वाइज बैलेंस किए हुए, लेकिन वर्टिकल डायरेक्शन में एक्सटर्नल फोर्स लग तो रहा है कम से कम। ठीक, हॉरिजॉन्टल में कुछ लग रहा है क्या? कोई नहीं। तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में नो एक्सटर्नल फोर्स। अब अब अभी से ही आदत डाल लीजिए, ठीक है, ताकि जो है अगला lecture conservation of linear momentum हो, चाहे एक्सप्लोजन हो, चाहे पूरा कोलिजन पढ़ने वाले हैं, सारे जगह पर आप चैंपियन बन जाओ। क्या कि भाई जिधर मोशन हो रहा है ना, बस उधर आप फोर्स देखो कि क्या है। मोशन इधर हो रहा है, आदमी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन कूदेगा, ट्रॉली इधर इधर ही कहीं घसकेगा, तो सिंस हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल में देखिए कोई एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है क्या? लग रहा है तो ठीक है, नहीं लग रहा है तो उसके आगे। तो हम लोग सीधे बोलते हैं कि इन एक्स डायरेक्शन, क्या बोलते हैं, इन एक्स डायरेक्शन।
एक्स डायरेक्शन में क्या कोई एक्सटर्नल फोर्स है? नहीं है, तो बोलेंगे एफ एक्सटर्नल क्या है? नहीं है। सिंस एफ एक्सटर्नल जीरो तो भैया Centre Of Mass का एक्सेलरेशन भी क्या होगा? जीरो। उसके बाद तुरंत चेक करते हैं कि यूसीएम क्या है। UCM M one U one plus M two U two, दोनों इनिशियली रेस्ट में है तो पता चल गया rest, hence centre of mass is at rest. ठीक है, ये तरीका हो जाएगा आइडेंटिफाई करने का। पहला क्वेश्चन है बच्चों, ताकि पूरा डिटेल हम लोग देख रहे हैं। ठीक, अच्छा Centre Of Mass रेस्ट तो हम लोग क्या बोले, अब सिंस वेलोसिटी के बारे में जिक्र किया जा रहा कि ये वेलोसिटी से कूदेगा तो बताओ कि कितना वेलोसिटी से जाएगा, तो हम क्या यूज करें, केस टू, डेल्टा वीसीएम हो जाएगा जीरो, दो ही बॉडी है, लिखेंगे कैसे, M one delta V one plus M two delta V two equal to क्या हो जाएगा, जीरो। अब जैसे डेल्टा आर के लिए एनालिसिस किए थे ना, वही एनालिसिस यहाँ करते हैं। और एक और बात, जब भी ये चीज़ अगर लिख रहे होंगे हमेशा हम लोग लिखेंगे पता है क्या, विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड ही बनाएंगे, और कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम भी जितना आगे पढ़ने वाले हैं पूरा कोलिजन वगैरह सब में ये लिखेंगे विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड ही। तुरंत सवाल आ जाना चाहिए सर क्यों, है कि नहीं, बिना क्यों का तो फिजिक्स है नहीं, सर क्यों ऐसा, इसलिए क्योंकि पता है एक ट्रॉली है भैया, इसका जो भी वेलोसिटी होगा वो तो विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड है, यानी ट्रॉली का जो वेलोसिटी चेंज लिखो वो तो विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड लिखेंगे। तो पता चला एक ही इक्वेशन में किसी का ग्राउंड से लिख रहे हैं, किसी का विथ रेस्पेक्ट टू ट्रॉली लिख रहे हैं, पूरा होच-पोच हो जाएगा, सवाल बनाएंगे कैसे। इसीलिए यूनिवर्सल हम हमेशा क्या कर लेंगे पता है, विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड मानो। तो दिया हुआ है विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड ये तो ठीक है, नहीं दिया है तो हम निकालेंगे विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड, और ये सिंस ग्राउंड से ही अटैच है तो भाई इसका जो भी वेलोसिटी होगा विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड ही आएगा, यानी कि समझ में आ रहा है। ठीक है, चलो एक, एक चीज हो गया, डायरेक्ट लिखते हैं फिर आगे आगे बताता हूँ। एम वन लेट मान लो प्लैंक ही मान लेते हैं, क्या है प्लैंक। जब ये आदमी बच्चों कूदेगा, अच्छा रीजन और रीजन और बहुत सारा चीज है पहला क्वेश्चन में, जब ये आदमी कूदेगा तो कैसे ये आगे भागेगा कि पीछे भागेगा, तो हमको पता है जब हम चलते हैं तो फ्रिक्शन लगता है किधर, मान लो इधर चल रहे हैं फ्रिक्शन आगे की ओर लगता है, क्यों कैसे, ग्राउंड को हम प्रेस करते, मान लो आगे चल रहे हैं ना, ग्राउंड को प्रेस करते हैं ऐसे, हमने प्रेस किया तो धड़ाक से ये क्या करता है उस पर फोर्स लगाया किधर, आगे की ओर। Since Newton's law third law के अकॉर्डिंगली इसने उस पर फोर्स लगाया, वो इस पर फोर्स लगा देगा, इक्वल एंड अपोजिट। तो अगर ये आगे जा चलता वॉक भी करता तो इस तरह से फ्रिक्शनल फोर्स लगता। अब ये कूदेगा तो सोचो जरा सा आप खड़ा हो, कूदना चाह रहे हो ऐसे नहीं लग रहा, ग्राउंड को प्रेस कैसे कर रहे हैं पीछे की ओर, जैसे ग्राउंड को प्रेस किया वो धड़ाक से मारा, एक्शन रिएक्शन पेयर, ठीक है, ऐसे तो फ्रिक्शन लग गया। अब समझ में आता है ये जो कूदेगा आगे कौन सा फोर्स इस पर लग रहा है, फ्रिक्शन फोर्स आगे की ओर। इस पूरे ब्लॉक मतलब ट्रॉली पर देखोगे तो एक ही फोर्स है बैकवर्ड डायरेक्शन में, तो ये पता चल गया जब वो कूदेगा आगे की ओर ना तो ये भागेगा पीछे की ओर। कितना वेलोसिटी से लेट वी वन नाम देते हैं, हमको नहीं पता कितना से।
ठीक है, अब समझ में आया बच्चों। ये जो पूरा सिस्टम अगर हम मानते हैं, जब बोलोगे सर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आप बोल रहे हो कि एक्सटर्नल तो कोई नहीं है, लेकिन भैया हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, लेकिन ये है किधर? पूरा ये जो सिस्टम है ना, सिस्टम के अंदर की बात है, ये इस पर लगा रहा है, वो उस पर लगा रहा है। घर, घर के बाहर जो लगता है दैट इज एक्सटर्नल, अंदर में मैं उस दीवार पे मार रहा हूँ, वो उधर मार रहा है, ये सब क्या हो गया इंटरनल, उसे Centre Of Mass नहीं घसकता है <laughs> पूरा घर, ठीक। हाँ चलिए, एक सवाल के अंदर इतना कॉन्सेप्ट समझ में आया ना। अब डन डन डन, क्या भाई बोलेंगे एम वन प्लैंक को मानते हैं, देखो 20 केजी हो गया। डेल्टा वी वन का मतलब क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनली जो है ये प्लैंक किधर जा रहा है, लेफ्ट साइड, तो भैया लेफ्ट साइड को मान लीजिए माइनस, राइट साइड को मान लीजिए प्लस। हमेशा क्या करना है, देखो ऐसे लिखना कैसे है, ये चीज़ सीखो जरा सा, कैसे है। फाइनली क्या है, तो फाइनली लेफ्ट साइड जा रहा है तो minus V one, final minus initially, initially rest में था, ठीक है। चलो अब उस आदमी की बात करते हैं, आदमी का वजन है 60 KG mass, change in velocity यानी कि फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनली क्या है, वो कूद गया, कितना वेलोसिटी से, 3 metre per second, with respect to ground लिखना है, दिया हुआ है विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड, यानी कि टेंशन नहीं है। कितना है, प्लस थ्री, माइनस क्या होगा, इनिशियली रेस्ट में था, तो ये इक्वल टू हो गया जीरो। देख लो खटाक से आंसर आ गया। बस हमको चाहिए कि कितना से ये पीछे भागेगा, तो ट्वेंटी माइनस we one plus छः तीन अट्ठारह, एक सौ अस्सी। पता है बच्चों हमेशा ऐसे करना, एक चीज़ जब भी ऐसे आए ना तो ये जीरो जीरो पता है कि टेन कॉमन लेंगे तो ये उड़ ही जाएगा ना, ताकि छोटा कैलकुलेशन में चले जाओ। तो ये आएगा two into minus V one minus two V one, ये जीरो तो गया, प्लस छः तीन अट्ठारह इक्वल टू जीरो, ये उधर चला जाएगा तो हम कहेंगे two V one equal to अट्ठारह, दो नंबर अट्ठारह, यानी कि वी वन जो हो जाएगा नाइन मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब ये देखो, ये जो वी वन आया है पॉजिटिव आंसर आया है। पॉजिटिव का मतलब क्या होगा, राइट साइड भागेगा क्या ट्रॉली? नहीं, हमने मान के रखा है कि ट्रॉली पीछे जा रहा है, यानी वी वन हमने माना है नेगेटिव डायरेक्शन में है, तो ये जो आंसर आया है नाइन, यानी कि पीछे जाएगा नाइन मीटर पर सेकेंड से। ये भी हमने पिछले लेक्चर में जिक्र किया। अगर यहाँ माइनस आ जाए, हमने खुद माना है पीछे जा रहा है और एक और माइनस आ गया, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी जाएगा किधर, आगे की ओर। तो जो आंसर आया है ये क्या बतलाता है, टुवर्ड्स लेफ्ट। बहुत हेल्प करेगा, जितना एक्सप्लेनेशन अभी हम लोगों ने देखा देखा है ना, बहुत हेल्प करेगा आगे के सवाल में। चलो अगला सवाल बनाते हैं, ठीक है। वही सवाल है 20 केजी, ए मैन 60 केजी है, पता है हॉरिजॉन्टल में ये जंप कर रहा है, लेकिन अब जो वेलोसिटी है वो दिया हुआ है विथ रेस्पेक्ट टू ट्रॉली, ठीक है। देखते हैं तो पता है बच्चों हॉरिजॉन्टल में कुछ ऐसा लग नहीं रहा है, इनिशियली जीरो है, रेस्ट में ही है, तो डेल्टा वीसीएम क्या होगा, जीरो ही, सेम एक्सप्लेनेशन। तो हम लोग लिख सकते हैं M one delta V one plus M two delta V two equal to क्या है, जीरो। ये किसके लिए, ट्रॉली के लिए है, किसके लिए, ट्रॉली के लिए, और ये वाला है मैन के लिए, ठीक। ट्रॉली क्या है, ट्रॉली का देखो ट्वेंटी के जी, चलो देखते कि जब ये आदमी कूदेगा ना आगे की ओर, लेट ट्रॉली पीछे भागा कितना से we one हमको नहीं पता, तो ये तो विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड ही आया है। चलिए लिखते हैं, तो फाइनल माइनस इनिशियल कैसे लिखोगे? फाइनली जब वो कूद जाएगा तो ये इधर भागेगा कितना से, माइनस we one, ठीक है, भागा। फाइनल माइनस इनिशियली क्या था, ट्रॉली रेस्ट में था, प्लस आदमी का देखते हैं 60 K G, change in velocity, change मतलब फाइनली जो है क्या है, तो फाइनल जो है ना वो विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड है ही नहीं। तो एक पता है डायरेक्ट आपको जो है ना ट्रिक्स बताता हूँ डायरेक्ट कैसे लिख पाओगे, और दूसरा है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स तरीका है ना कि सॉल्व करो। बच्चों सोचो <clears throat> ज़्यादा पंखा और रस्सी वाला कहानी पिछला लेक्चर का याद करिए कि टोटल पाँच मीटर है, एक आदमी चढ़ा टोटल पंखा तक, है ना, तो ग्राउंड से देखे तो कितना मीटर चढ़ गया, पाँच मीटर, सिंपल सा। लेकिन भैया अगर चढ़ते वक्त पाँच मीटर पंखा तक पहुंचा तो, लेकिन पंखा दो मीटर अगर नीचे आ गया तब, तो ग्राउंड से हमको कितना नजर आएगा, तीन मीटर ही चढ़ते हुए <laughs> बोलेंगे यहीं पर तुम हो, ठीक। तो कैसे बोलेंगे, जितना वो चढ़ा फाइनली माइनस कर दो। ये देखो ट्रॉली के रेस्पेक्ट में ये गया है तीन, ठीक है, कितना गया, सॉरी मतलब स्पीड क्या है थ्री मीटर पर सेकेंड। अगर ये रेस्ट में रहता ना, ट्रॉली रेस्ट में, एक आदमी थ्री मीटर पर सेकेंड से चल रहा होता तो हम क्या बोलते हैं, हाँ ठीक है थ्री मीटर पर सेकेंड से चल रहा है। लेकिन भाई थ्री मीटर पर सेकेंड से चल रहा है ट्रॉली के ऊपर, और ट्रॉली घसक रहा है माइनस मतलब इधर कितना से, we one से, तो हमको नेट नजर कितना से आएगा, बोलेंगे थ्री माइनस we one कर दो भैया, थोड़ा स्पीड क्या हो जाएगा स्लो, है कि नहीं, ये समझ में आता है। यानी अगर डायरेक्ट भी हम लिखना चाहें ना तो कूदा उधर, तो three with respect to trolley है ना, ट्रॉली पीछे घसक गया है तो बोलो थ्री माइनस we one ऐसे हो जाएगा। देखो ठीक, मैं प्रूफ करके भी दिखा देता हूँ, लेकिन आप ऐसे समझ सकते हो। तो ये हो गया V one final minus initially क्या था भाई, आदमी रेस्ट में था, तो ये will be equal to क्या, जीरो। और दूसरा तरीका क्या है सॉल्व करने का, तो हम लोग यहां देख लेते हैं। दे के रखा है velocity of man with respect to trolley, वो है थ्री, किधर है, राइट साइड, राइट साइड इसको हम लोग लिखेंगे क्या बच्चों, प्लस थ्री दे के रखा है। Velocity of man with respect to trolley, relative velocity क्या होता है, V A B equal to V A minus V B. जिनको भी दिक्कत होगा रिलेटिव वेलोसिटी बच्चों यूट्यूब में टाइप, क्योंकि अब हम लोग सब लेक्चर सिस्टमेटिक पढ़ रहे हैं, तो रिलेटिव वेलोसिटी Physics Linx लिख करके वो वीडियो आप देख सकते हो। वी एम टी मतलब V M minus V T, ठीक है, इक्वल टू हो जाएगा प्लस थ्री जो दे के रखा है। वेलोसिटी ऑफ देखो मैन, ये जो कुछ नहीं लिखा हुआ मतलब with respect to ground, trolley कुछ नहीं लिखा हुआ मतलब विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड है ये। हमको चाहिए velocity of man with respect to ground चाहिए, ठीक है, तो velocity of man with respect to ground minus velocity of trolley, trolley with respect to ground क्या है भाई, we one पीछे है तो माइनस we one लगा देंगे। हमेशा जब भी वेलोसिटी लिखेंगे, सिंस ये वेक्टर क्वांटिटी है, कैसा है, वेक्टर क्वांटिटी, तो जब भी आप कुछ लिखोगे ना तो आप साइन कन्वेंशन के साथ लिखो कि क्या है।
Velocity of man with respect to ground, देखो ये है थ्री, ये प्लस we one, उधर जाकर के क्या हो जाएगा माइनस we one. देख लो जरा क्या ये यही चीज आया कि नहीं आया, है ना। तो आप चार लाइन में ऐसे निकालो या डायरेक्ट एनालिसिस कर लो, ठीक है। With respect to the trolley देखो घसक रहा है पीछे तो गया, ये देखो क्या है, ये स्वाहा, ये स्वाहा हो जाएगा two into minus V one plus six into three minus V one equal to zero, minus two V one plus छः तीन अट्ठारह minus six V one equal to zero. इस तरीका से सॉल्व करते हैं। तो ये है अट्ठारह छः दो कितना हो जाएगा बच्चों आठ we one उस साइड, यानी we one बराबर आ रहा है एटीन बटे एट, तो दो चौक आठ, दो नंबर अट्ठारह, यानी we one equal to नौ बटे चार मीटर पर सेकेंड। सवाल है कि ये किधर होगा, हमने माना है नेगेटिव और सिर्फ ये प्लस ही आया है, यानी टुवर्ड्स लेफ्ट, बड़ी इंपॉर्टेंट, टुवर्ड्स लेफ्ट। सवाल में कभी कभी ऐसा देता है नाइन बटे four towards left towards right, तो उसमें गड़बड़ी हो जाता है। चलिए अगला सवाल, अब फिर से पचास के जी एक क्या है ट्रॉली नहीं प्लेटफॉर्म है, एक पचास के जी का प्लेटफॉर्म है, दो आदमी है किनारे खड़ा ए और बी, मास दे के रखा है सिक्सटी के जी और फोर्टी के जी, दोनों जो है ना जंप करता है three metre per second with respect to platform, है ना, ग्राउंड नहीं दिया हुआ है। अच्छा ठीक है, कैसे जंप करता है बच्चों वो देखते हैं। Find the speed of the platform when both jumps from the platform, पता है कैसे, साइमल्टेनियसली, यानी प्लेटफॉर्म में एक ही साथ मारा धड़ाक से दोनों जंप कर गया। एक इस टाइप का सवाल आता है। फिर इसी में एक वेरिएशन आता है, वही सवाल फिर से वही three metre per second with respect to platform, लेकिन सवाल चेंज, बोलेगा क्या, व्हेन देखो find the speed of the platform, कितना पीछे जाएगा व्हेन ए जंप्स फर्स्ट, पहले ए जंप करेगा, after a few second B also jumps in the same direction, same direction. तो ऐसे पूछता है कि एक जंप किया, पता है एक जंप करेगा तो ये भागने लगेगा प्लेटफॉर्म कुछ वेलोसिटी से, बोलता अब उसके बाद वो जंप करेगा, तो बताओ final velocity of the platform क्या होगा। इससे वेरिएशन ज़्यादा सवाल बच्चों पूछा ही नहीं जाता है, तो हम दोनों देख लेते हैं भाई, जितना पूछोगे आ जाओ सब लाइन में। <laughs> ठीक है, देखिए दोनों जंप करेगा तो हम बोलते हैं कि ठीक है, अगर हम इसको पूरा सिस्टम मानते हैं, दोनों जंप करेगा तो इस पर भी फ्रिक्शन आगे लगा, इस पर भी फ्रिक्शन आगे लगा, तो ये दोनों मिला करके फ्रिक्शन लगाएगा इस पर पीछे, जिसके वजह से ये प्लेटफॉर्म भागेगा इधर, कितना से हमको नहीं पता। सिंस दोनों कूद गया, इनिशियली दोनों रेस्ट में था, है ना, तो फाइनल अगर डायग्राम अगर बच्चों बनाए, अगर हम फाइनली, मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, ये इनिशियल डायग्राम है, क्या है ये इनिशियली सब रेस्ट में, कैसा है सब रेस्ट में। अगर फाइनल अगर हम बोले तो क्या हम डायग्राम इस तरह से शॉर्ट में बना रहा हूं, मतलब छोटा हल्का कि ऐसे, तो ए जो है आदमी, बी जो है आदमी, ए बी, ये भी थ्री मीटर पर सेकेंड से जा रहा है आगे, ये भी थ्री मीटर पर सेकेंड से जा रहा है आगे, लेकिन ये दोनों क्या है विथ रेस्पेक्ट टू प्लेटफॉर्म है, ना कि ग्राउंड, ठीक। तो ये दोनों आगे कूद जाएगा, फ्रिक्शन इसके लगेगा तो ये हो जाएगा we one, हमको नहीं पता कि क्या।
हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में नेट फोर्स जीरो है, Centre Of Mass का एक्सेलरेशन क्या होगा, एक्सप्लेनेशन सब कुछ रिमेन सेम। पता है जिस डायरेक्शन में मोशन हो रहा उसी डायरेक्शन का एनालिसिस करो। एक्स डायरेक्शन में कोई फोर्स लग रहा है क्या? नहीं लग रहा है, नहीं लग रहा है तो एक्सेलरेशन ये हो जाएगा जीरो। यूसीएम चेक करो, क्या जीरो होगा कि कांस्टेंट है ना। ये भी रेस्ट, ये भी सब rest, since rest rest rest, कहानी खत्म। कहानी जैसी खत्म हम लोग बोल सकते हैं डेल्टा वीसीएम हो जाएगा zero. What do you mean by this? तो तीन आदमी है टोटल, आदमी दो है, एक प्लैंक है या फिर प्लेटफॉर्म। तो कैसे लिखेंगे, M one V one plus M two V two है ना। तो देखो M A delta V A plus M B delta V B plus M क्या है, प्लेटफॉर्म है ना, तो इसको पी मान लेते हैं प्लैंक, तो M P delta V P equal to zero. समझ में आ रहा है। एम ए, ए का कितना मास है, कितना मास है, साठ के जी, तो बोलेंगे ये हो गया साठ डेल्टा वी ए। अब डायरेक्ट लिखे, ये जंप किया कितना से, थ्री मीटर पर सेकेंड, लेकिन विथ रेस्पेक्ट टू प्लेटफॉर्म है। प्लेटफॉर्म कितना से जा रहा है पीछे, we one से, यानी विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड क्या बोलोगे, थ्री माइनस we one कर दो भैया, हल्का स्लो नजर आएगा जाते हुए। तो डायरेक्ट हम लिख सकते हैं, डायरेक्ट हम लिख सकते हैं कैसे, देखो राइट साइड किया है थ्री, लेकिन भैया प्लेटफॉर्म घसक गया ना, तो थ्री माइनस we one हो जाएगा। दिस इज वेलोसिटी ऑफ आदमी ए, फाइनली माइनस इनिशियली, तो वो रेस्ट में था ऐसे, प्लस एम बी कितना केजी है, चालीस के जी, ठीक है। इसको कैसे लिखोगे, वो भी थ्री मीटर पर सेकेंड से, लेकिन with respect to platform ground रहता तो यही लिख देते हैं। तो ये घसका पीछे तो थ्री माइनस we one इतना से नजर आएगा आगे जाते हुए, ठीक है। फाइनली माइनस इनिशियली क्या था भैया, रेस्ट पर खड़ा था, प्लस प्लैंक का बात करें, प्लैंक है पचास के जी, फाइनली क्या है, चेंज क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल, चेंज क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनली पीछे जा रहा है तो फाइनली ये इनिशियली क्या बोलेंगे, रेस्ट में था प्लैंक इक्वल टू जीरो, बस हो गया। देखो स्वाहा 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 जीरो जीरो टेन कॉमन ले लिए उड़ जाएगा, लिख लेते हैं अब छः तिया अठारह माइनस सिक्स वी वन, ये चार तिया बारह माइनस फोर वी वन, ठीक है, और ये हो जाएगा minus five V one equal to कितना हो गया zero. V one V one आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तो छः चार दस पाँच पंद्रह माइनस सब में है तो उधर चला गया, ये अट्ठारह और बारह कितना हो जाएगा तीस, इक्वल टू उधर चला गया तो fifteen V one, hence V one बराबर आ जाएगा तीस बटे पंद्रह, यानी कि पंद्रह दूना तीस हो जाएगा two metre per second, two metre per second. तो समझ में आ रहा है, देखो इस तरह से सवाल बनाएंगे बच्चों, बड़ी आसान है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं वही सवाल, लेकिन सबसे पहले कौन जंप किया, ए जंप किया है सबसे पहले। ऐसा करते हैं, इसको बना देते हैं बी और इसको बना देते हैं ए, ए किनारे है ना, तो पहले ए जंप करेगा, तो ठीक है। कैसे बनाते हैं देखो, when A jumps, first, when A jumps first. Horizontal direction वही डेल्टा वीसी पता है सब कुछ कॉन्सेप्ट, डेल्टा वीसीएम जो है क्या होगा जीरो, क्योंकि सब रेस्ट में है, एक्सप्लेनेशन सब बिल्कुल क्या है सेम, ठीक। जब ए जंप करेगा तो इनिशियली जो डायग्राम होगा वो कैसा डायग्राम है भाई, इनिशियली जो है ना देखो बी भी प्लेटफॉर्म पर है, ए भी प्लेटफॉर्म पर खड़ा है, सब रेस्ट में, यह है इनिशियल। फाइनली क्या होगा, ए जंप कर गया, ए जंप कर गया कितना से, थ्री मीटर पर सेकेंड से, three metre per second with respect to platform, with respect to platform jump कर गया, कोई बात नहीं, कूद जाओ कोई बात नहीं, ठीक है आ जाओ <laughs> ये। लेकिन ए जब जंप किया है तो भाई साहब बी कहाँ खड़ा होंगे, बी खड़ा होगा प्लेटफॉर्म पर। ये देखो ए अभी सब रेस्ट में है, सब क्या चीज में है, रेस्ट में। ए जंप किया उधर तो पता है फ्रिक्शन के वजह से ये भागने लगा होगा कुछ इधर we one से, ठीक है। This is initial, that is final. लिखोगे कैसे, डेल्टा वी सी एम जीरो। सारे बच्चे लोग खुद से ट्राई करो तो हाँ एकदम, और सही आंसर आना चाहिए। कैसे लिखेंगे, M A delta V A plus M B delta V B plus M P delta V P equal to क्या है, जीरो। एम ए कितना के जी है, साठ था कि चालीस था, साठ। कितना है, साठ है, साठ है। चलो लिखते हैं, साठ है। ए कूद गया है थ्री से, लेकिन with respect to platform, platform कितना घसक रहा है we one से, तो वो आदमी नजर आएगा कितना से, थ्री माइनस we one से आगे जाते हुए, थ्री माइनस we one हो गया। फाइनल माइनस इनिशियली तुम रेस्ट में थे भाई, ठीक है, इनिशियली देखो, इसलिए हमेशा कहते हैं वेलोसिटी में जरूर ऐसे लिखो, इनिशियली रेस्ट में, प्लस चालीस के जी मास जो है बी, उसका फाइनल वेलोसिटी क्या है सोचो। इनिशियली तो बी है प्लेटफॉर्म पर, रेस्ट में है तो रेस्ट में, फाइनली ये खड़ा है इस प्लेटफॉर्म पर, पूरा प्लेटफॉर्म जब घसक रहा है we one से, तो इसी पर जब खड़ा है तो इसका भी वेलोसिटी कितना होगा बच्चों सोचो, है ना, साथ ही साथ है यानी we one ही होगा। तो फाइनली बी भी किधर जा रहा है, पीछे we one से, तो लिखेंगे कैसे, चेंज मतलब फाइनल माइनस इनिशियल। समझ में आ रहा होगा कि क्यों हो रहा है। फाइनली ये आगे गया विथ रेस्पेक्ट टू, तो थ्री माइनस we one, ये किधर जा रहा है पीछे की ओर, साथ साथ, तो माइनस we one लिखो, प्लस प्लेटफॉर्म का कितना है पचास के जी, आप फाइनली किधर जा रहे हो इधर, तो this is minus V one. Initially क्या थे आप रेस्ट पर, तो is equal to zero. एक ही लाइन में सारा कहानी लिखा जाएगा पूरा, देख लो। अब हम लोग काट छाट करके लिख लेते हैं, स्वाहा स्वाहा स्वाहा, जीरो उड़ा दो सब, छः तीन अट्ठारह minus six V one minus four V one minus कितना है five V one equal to zero, ठीक है।
क्या आ जाएगा, छः चार दस पाँच पंद्रह, यानी अट्ठारह इक्वल टू पंद्रह वी वन। तो वी वन बराबर आ रहा है अट्ठारह बटे पंद्रह, तो तीन पचे पंद्रह, तीन छः अट्ठारह, यानी कि छः बटे पाँच मीटर पर सेकेंड। किधर है भाई ये, टुवर्ड्स लेफ्ट, क्योंकि हमने माना है नेगेटिव, ये हो गया, ये पहला केस है। अब जब बी भी जंप कर जाएगा तो अभी का सिचुएशन ऐसा है, क्या है अब कि प्लेटफॉर्म पर बी खड़ा है, दोनों मिलकर के इतना स्पीड से पीछे जा रहा है, दिस इज इनिशियल कंडीशन हो जाएगा। अब ये चलते वक्त अब बी कुछ देर के बाद जंप करता है, ठीक है, है ना। नाउ व्हेन बी जंप्स, बड़ी अच्छा सवाल सब है। नाउ व्हेन बी जंप्स, कूद जाओ भाई, कूद जाओ <laughs> तो होगा क्या, देखो initial final, initial final. Initially क्या है, ये प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म we one से जा रहा है, कितना वेलोसिटी है सिक्स बटे फाइव, इस पर एक आदमी खड़ा है, वो है बी। फाइनली क्या होगा, फाइनली देखो क्या होगा, आदमी कूद गया, कौन, बी। बी कूदा आगे, कितना से, थ्री मीटर पर सेकेंड से ही कूदा है विथ रेस्पेक्ट टू प्लेटफॉर्म। धीरे धीरे सब रटा जाएगा हमको लगता है ऐसे, कूदा आगे, भाई ये तो ग्राउंड से अटैच है ना, प्लेटफॉर्म कहाँ से अटैच है, ग्राउंड से अटैच है, तो इसका जो भी वेलोसिटी होगा विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड, बाद में जब वो कूद गया तो ये जो है कुछ और तेजी से लगता है नहीं, और जैसे कूदा तो फ्रिक्शन उस पर लगा, इस पर और फोर्स लगा है, तो ये और तेजी से जाना चालू कर देगा। तो भाई ग्राउंड के ही रेस्पेक्ट में है, जिस भी वेलोसिटी से आप जाओगे तो आपका तो डायरेक्ट हो गया भाई विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड ही। तो this is the initial condition, this is the final condition. Let V two से जा रहा है, हम लिखे क्या, सिंस फ्रिक्शन जो है वो सब तो इंटरनल है, एक्सटर्नल तो कोई है नहीं, तो हेंस फिर से डेल्टा वीसीएम क्या हो जाएगा, जीरो। लिखोगे कैसे, M B delta V B, अब दो ही है, प्लस प्लैंक है एक मेरे पास, तो M P delta V P equal to हो जाएगा जीरो। देखो कैसे लिखेंगे, बी का कितना था चालीस के जी ना, साठ चालीस, ठीक है, तो ये चालीस के जी है। फाइनली जो है फाइनल माइनस इनिशियल, फाइनली क्या है, तीन मीटर से कूदा है विथ रेस्पेक्ट टू प्लैंक है, तो भैया प्लैंक जा रहा है we to से फाइनली, तो इसका जो वेलोसिटी ग्राउंड से हुआ कितना से दिखेगा, थ्री से दिखेगा क्या, नहीं, थोड़ा स्लो दिखेगा ना, थ्री माइनस वी टू, ठीक है। तो ये क्या कर देंगे, फाइनली हो गया कितना, थ्री माइनस वी टू, क्योंकि जब भी विथ रेस्पेक्ट टू प्लेटफॉर्म बोले भैया ऐसे लिख दो अपना आराम से। फाइनल माइनस इनिशियली बी कितना जा रहे थे, इनिशियली तो बोले ये इस पर खड़ा था, इनिशियली ये पीछे जा रहा था, कितना से, वी वन से, यानी minus V one, this is the initial. ये देखो यहीं पर बहुत सारे स्टूडेंट से गड़बड़ी होता है, है ना, बहुत सारे स्टूडेंट से बच्चों गड़बड़ी होता है, सवाल आता है। प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म का पचास के जी है, कैसे लिखोगे, फाइनल, फाइनल आप पीछे जा रहे हैं तो minus V two, final minus initial, देखो ब्रैकेट लगा दोगे ना मजा आ जाता है। फाइनल माइनस इनिशियली भी आप पीछे ही जा रहे थे, कितना से, वी वन से, इक्वल टू जीरो। बस वी वन है सिक्स बटे कितना आया था, सिक्स बटे थ्री, नहीं सॉरी सिक्स बटे फाइव, ठीक रख देंगे आराम से।
ये जीरो, ये जीरो गया, क्या कर दोगे, फोर थ्री जा चार तीन बारह माइनस फोर we to, ये तो माइनस माइनस प्लस यानी प्लस फोर वी वन, ठीक है, ये minus five V two minus minus plus, तो ये हो जाएगा plus five V one equal to zero. हमको सिर्फ we to चाहिए तो इसको इधर रखते हैं, कितना है पाँच चार नौ, चले जाओ उधर, तो ये हो जाएगा बारह प्लस चार और पाँच, तो पाँच चार नौ वी वन इक्वल टू पाँच चार नौ वी टू, ठीक है। तो बारह प्लस नौ इंटू वी वन कितना है भाई, सिक्स बटे फाइव, माइनस वाइनस तो सब ले लिए, वैल्यू रखो कि जो भी है, इक्वल टू नौ we to, कितना आ जाएगा बारह पचे बच्चों है ना, एलसीएम ले लेते हैं, बारह पचे हो जाएगा साठ प्लस छः नौ चौवन डिवाइडेड बाई पाँच, इधर नाइन ले लो तो ये हो गया मेरा कितना we to, ठीक है। तो ये हो जाएगा कितना we two equal to साठ पचास एक सौ दस एक सौ चौदह डिवाइडेड बाई नौ पचे पैंतालीस मीटर पर सेकेंड। We to हम माने थे पीछे की ओर जा रहा है और ये प्लस में ही है, यानी कि ये क्या है टुवर्ड्स the left ही है, तो एक सौ चौदह बटे क्या आ जाएगा पैंतालीस, ठीक है। तो ये हो गया final velocity of the plank. बहुत अच्छा सवाल सब। चलिए आते हैं बच्चों टाइप टू पे। क्या था टाइप टू? घर है, अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है तो नहीं लग रहा है का मतलब क्या हो जाएगा, acceleration of the centre of mass zero. अब acceleration of the centre of mass zero का एक और चीज मतलब होता है कि यानी कि centre of mass moving with constant velocity, जैसे बाइक का उदाहरण दिए थे ताकि तुरंत समझ में आए ना, कांस्टेंट वेलोसिटी से चला रहे हैं नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से, एसेलरेशन क्या है जीरो। तो ये दूसरा टाइप जो है हम क्या बोलेंगे, this implies that कि acceleration of the centre of mass भाई क्या है, कांस्टेंट है, क्या है, कांस्टेंट है, और एसेलरेशन जीरो हो गया, ठीक है। तो हम क्या क्या सकते हैं, since centre of mass is moving, यहां पर क्या है, centre of mass is moving, घसक तो रहा है, कैसे, कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है, घसक रहा है, इसका मतलब पोजीशन अब जीरो नहीं होगा, position of the centre of mass will change with respect to time. क्या होगा यहां पर, that is, मतलब ऐसे लिख सकते हो कि सिंस, या जो भी लिखो, that is centre of mass is moving here, is moving with, कैसे, कांस्टेंट वेलोसिटी, कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है। अब मूव कर रहा है का मतलब क्या बोलेंगे, that is position of centre of mass will change here, position of centre of mass is changing. तो सवाल ऐसा बनता है changing with respect to time, जैसे टाइम बढ़ते जाएगा तो ये पोजीशन चेंज होते जा रहा है। तो हम लोग कैसे निकालेंगे, तो बोलेंगे देखते हैं जरा, ए सी एम जीरो है, यू लेकिन है, तो हमको पता है काइनेमेटिकल इक्वेशन से बच्चों होता क्या है, v equal to U plus A T में देखो अगर centre of mass, centre of mass, centre of mass C M C M C M लगा दो, ए सी एम यहाँ पर जीरो है तो ये गया, तो पहला वाला काइनेमेटिकल इक्वेशन से मेरे पास आता है क्या है, V C M equal to U C M, ये पहला एक्सप्रेशन हो गया, ठीक है। दूसरा लगाते हैं जरा, सिंस पोजीशन चेंज हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, पोजीशन और टाइम यानी कि एस टी यानी कि S equal to U T plus half A T square. बोले थे ना मोशन इन स्ट्रेट लाइन है, क्या करें तो भाई S equal to U T plus half A T square. तो C M C M C M, A C M तो है नहीं यहाँ पर, जीरो, you C M है, तो सवाल कैसे बनेगा, एस सी एम बराबर हो जाएगा क्या चाहिए, you C M into T. और हम जानते हैं what is this, this is displacement. क्या है ये, this is a displacement. और डिस्प्लेसमेंट होता क्या है, फाइनल माइनस इनिशियल, यानी कि एक्स सी एम देखो फाइनली क्या है minus X C M initially क्या है, इक्वल टू हो जाएगा you C M into T. ये मोशन इन स्ट्रेट लाइन के अंदर हम लोग बनाए हैं। X two minus X one initially कहाँ है पार्टिकल, बाद में कहाँ है, ठीक। एक्स में है तो ऐसा, वाई में अगर जा रहा होगा तो Y C M final minus Y C M initial equal to हो जाएगा you C M into T, ठीक है। या जेड सी एम में जा रहा है तो final minus initial equal to Z C M I into हो जाएगा टी। तो ये मेरे सवाल बनाने के तरीके हो जाएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं, सवाल देखते हैं कैसे है। At t equal to zero the position of centre of mass is two comma zero, यानी कि एक्स एक्सिस पर है, ठीक है, वाई कोऑर्डिनेट जीरो है। Find the position of centre of mass at t equal to ten second है। अच्छा, तो पहले देखें कि भाई थर्टी के जी टेन मीटर पर सेकेंड से चल रहा है, एक स्प्रिंग है, लेट स्प्रिंग कांस्टेंट के, एक टेन के जी ब्लॉक है। तो अगर ये पूरा को हम अगर एक सिस्टम मान ले, मोशन होगा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, क्या कोई एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है क्या? देखो नहीं लग रहा है, ठीक। जब ये आकर के मारेगा स्प्रिंग को धक्का तो स्प्रिंग दबेगा, स्प्रिंग फोर्स लगना चालू के एक्स, है ना। तो भाई वो जो लगेगा अब सिस्टम के अंदर की बात है ना, तो वो कैसा हो जाएगा, इंटरनल फोर्स, एक्सटर्नल तो कोई है नहीं। यानी हम लोग बोले एफ एक्सटर्नल नहीं है, ए सी एम क्या हो जाएगा भाई जीरो। तो हम you C M check करते हैं, तो you C M में कोई भी एक बॉडी अगर चल रहा होगा तो कुछ ना कुछ होगा, देखते हैं ये चल रहा है तो बस हो गया, निकाल लीजिए क्या होगा, M one U one plus M two U two divided by M one plus M two. What is M one, thirty K G, ठीक, किधर जा रहा है, आगे की ओर, तो प्लस टेन लिख दीजिए, प्लस एम टू कितना है, दस के जी, ये रेस्ट में है तो जीरो डिवाइडेड बाई तीस के जी और प्लस दस के जी। तो देखो कितना हो जाएगा, ऊपर तीन सौ हो गया, नीचे कितना है तीस दस चालीस, तो ये ये गया दो दूनी चार, दो पंद्रह, यानी कि फिफ्टीन बटे टू आया है क्या, initial velocity of centre of mass, metre per second, let it be SI unit सब ले लेते हैं। तो ये जो आया है कैसा आया है, कांस्टेंट आया, देख लो जरा क्या है, कांस्टेंट है, वेरिएबल तो है नहीं, सिंस कांस्टेंट आया है, इनिशियली कहीं है एक्स एक्सिस में, बोलता है टी टाइम के बाद फाइनली कहाँ होगा, यानी एक्स टी, जैसे एक्स टी बोला S equal to U T plus half A T square.
आह, मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा है बताओ? लग रहा है जैसे कि Centre Of Mass चल रहा है टॉपिक? नहीं बोलो नहीं सर मेरे को लग रहा है। <laughs> ऐसा हो नहीं सकता है, ये हो नहीं सकता है, मैं ऐसा होने नहीं दूंगा, क्योंकि पता है S equal to U T plus आपको आता है। आप झूठ भी बोलोगे मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। फाइनली कहाँ होगा मेरे को नहीं पता, ठीक है, ये तो आता है। चलो इनिशियली कहाँ है भाई, तो इनिशियली टू कॉमा जीरो यानी एक्स कोऑर्डिनेट कहाँ है टू। कितना समय के बाद हमसे पूछा है टी, मतलब कितना सेकंड, कितना सेकंड, टेन सेकंड के बाद, ठीक है। तो टू है इनिशियली, तो इनिशियली हो गया टू पर यूसीएम आया है पंद्रह बटे दो और टी कितना समय के बाद, टेन सेकंड के बाद पूछा है कहाँ होगा, देख लो आराम से निकालो। तो दो पचे दस, पंद्रह पच कितना हो गया पचहत्तर, तो एक्स सी एम जो फाइनल पोजीशन होगा ये उधर चला जाएगा, 75 प्लस टू ये आ जाएगा कितना 77 मीटर पर खड़ा होगा। कौन, Centre Of Mass. तो इंडिविजुअल पार्टिकल किधर कैसे चले, Centre Of Mass ऐसे बनाना है, सिंपल एक्सप्रेशन लिखते जाइए और सीएम सीएम लगाते जाइए। चलिए नेक्स्ट सवाल, आ खुद से ट्राई करिए, मजा आएगा। At t equal to zero शुरू में position of centre of mass is three comma zero, यानी यहीं से हमको पता चल गया कि एक्स सी एम का जो है ना इनिशियल है कितना three. At t equal to five second collision takes place. अभी हम कोलिजन पढ़े नहीं है, जरूरत भी नहीं पड़ेगा। चल रहा है ये, ये चल रहा है। अब पता है कि पूरा अगर हम सिस्टम मानते हैं, कोई हॉरिजॉन्टल में एक्सटर्नल फोर्स है नहीं, दोनों का इनिशियल वेलोसिटी कुछ है, यानी यूसीएम होगा, पूरा Centre Of Mass का कुछ ना कुछ तो होगा। बोलता है find position of centre of mass at t equal to five second. Position पूछा है और टी है, यानी कि एस टी, यानी कि S equal to U T plus half A T square, एकदम ठीक है। तो एक्स सी एम एक तो पूछा है हमसे कि फाइनली कितना होगा, कब, एट टी इक्वल टू पर फाइव सेकेंड पर। बोलता है क्या पांच सेकेंड पर ना कोलिजन होगा, यानी एक दूसरे से टकराएगा, ठीक है, हमको उससे कोई मतलब नहीं, हमें position of centre of mass पूछा है। बोलेंगे भाई एक्स डायरेक्शन में जिधर मोशन कर रहा हो उधर देखो, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई एफ एक्सटर्नल है क्या, नहीं है, तो एसेलरेशन क्या हो जाएगा जीरो। चेक करो यूसीएम है ना, let us check. कैसे चेक करते हैं, चेक करते हैं। यूसीएम बच्चों क्या होता है, M one U one plus M two U two divided by M one plus M two, है ना, रख करके चेक करते हैं। तो एम वन कितना है, एम वन एम है, कितना से जा रहा है थर्टी मीटर पर सेकेंड से, राइट साइड है तो देखो प्लस, कोई लेफ्ट साइड आता तो हम माइनस रखेंगे यहाँ पर, प्लस एम टू है टू एम, कितना से जा रहा है आगे प्लस पंद्रह से भागा, ये हो जाएगा m plus two m, m plus two m, यानी कि हम लोग कैसे करें, देखो पंद्रह दूना तीस, तीस तो तीस तीस हो गया, पता है कितना, साठ एम भागा ये हो जाएगा थ्री एम, तो ये गया गया तीन दूनी छः यानी कि ट्वेंटी। तो देखो यू सी एम कितना आ गया, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से। कैसा है ये, कांस्टेंट है। यू पता है, एक्स पूछ रहा है, t, s equal to U T plus half A T square. तो फाइनल माइनस इनिशियल, इनिशियल कितना है थ्री, ठीक है, तो लिख लेते हैं final minus initial, final minus initial equal to U C M into T, क्योंकि एक्सेलरेशन तो है नहीं, जीरो। फाइनली हमें निकालना है, इनिशियली खड़ा है थ्री पर, यू सी एम है ट्वेंटी, कितना सेकेंड के बाद, पाँच सेकेंड के बाद। हेंस एक्स सी एम फाइनली देखो कितना हो जाएगा, बीस पच्चीस सौ, और वो उधर चला जाएगा प्लस तीन, यानी कि एक सौ तीन मीटर पर जाकर खड़ा होगा कौन, Centre of Mass. तो इस तरह से ना टाइप टू के सवाल बनते हैं, बड़ी आसान लग रहा होगा। चलिए टाइप थ्री देखते हैं। अब यहां पर क्या है ना कि जो मेरा घर है, पूरा घर का Centre Of Mass कहीं है, अब एक्सटर्नल फोर्स लगेगा, भाई बुलडोजर आया, अब बुलडोजर आया तो घर को लेके प्यार से एसेलरेट करके चला जाएगा, <laughs> यानी एसेलरेशन होगा, एक्सटर्नल फोर्स भी है। डायरेक्शन हमेशा चेक करिए कि भाई हॉरिजॉन्टल में मोशन हो रहा है तो सिर्फ हॉरिजॉन्टल को देखो, वर्टिकल में हो रहा है वर्टिकल को देखो। If F external not equal to zero का मतलब कि जीरो नहीं है, लग रहा है सिस्टम पर, अगर लगेगा तो एसेलरेशन भी होगा, यानी जीरो नहीं होगा, ठीक है, एसेलरेशन विल टेक प्लेस। जैसे acceleration will take place, let, अब इसमें चेक करेंगे एसेलरेशन कि इफ ए सी एम जो है चेक करो निकाल करके कि क्या ये कांस्टेंट है क्या, वेरिएबल भी, लेकिन वेरिएबल में बच्चों सिलेबस में समझो नहीं है, नहीं के बराबर सवाल रहता है, लेकिन हम लोग जानते हैं कि अगर वेरिएबल अगर होता है तो इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन के रास्ते से सॉल्व किया जा सकता है। जनरली सब जो है क्या है, एसेलरेशन कांस्टेंट तक है। अब जैसे ही एसेलरेशन कांस्टेंट है, हम तुरंत हमको पता है काइनेमेटिकल इक्वेशन से क्या, v equal to U plus A T लगा दो, और क्या लगा दो, C M C M C M, A C M है यानी कि ठीक है। अब यू सी एम हम निकाल लेंगे, अगर जीरो हुआ तो कोई बात नहीं, तो v equal to A T, अगर इनिशियली भी कुछ से चल रहा होगा Centre Of Mass तो वो लिख करके काम चलाएंगे, after T time V T relation, ठीक है। दूसरा क्या पूछेगा, S equal to U T plus half A T square, तो यहाँ लिख दिया C M C M C M. पता है काइनेमेटिकल इक्वेशन पे एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है तो ये सब एक्सप्रेशन हम यूज करते हैं, और ये जो डिस्प्लेसमेंट है final minus initial X C M X C M, ठीक है, ये V square equal to U square plus two A S, C M C M C M C M, this is. तो ये इस रास्ते से हम लोग सवाल बनाएंगे, ठीक है। कौन सा टाइप थ्री, जब कांस्टेंट एक्सेलरेशन से चलेगा तब सवाल देखते हैं जरा। देखो हमारे पास दो ब्लॉक है एम वन और एम टू, स्प्रिंग कांस्टेंट है के। अगर हम इसको सिस्टम माने तो देखो क्या है, पता है कि फोर्स इधर लग रहा है चलेगा तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, वर्टिकल को तो हम देखते भी नहीं है क्योंकि हॉरिजॉन्टल में लग रहा है, दिख रहा है। बोलता find displacement of centre of mass in time T. T time के बाद जो है Centre Of Mass का डिस्प्लेसमेंट क्या होगा। तो Centre Of Mass में पहले तो दो पार्टिकल है हमारे पास, यानी एम वन और एम टू। ये सब चल रहा है कि नहीं चल रहा है, क्या है नहीं है ना, पहले वो तो पार्टिकल की बात है। Centre Of Mass का पूछा डिस्प्लेसमेंट यानी कि एस टी टाइम के बाद, यानी S equal to U T plus half A T square. Background में समझ में आ रहा है, ठीक। अच्छा, जैसे इसको सिस्टम माने, बोले भैया हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में देखो, इन एक्स डायरेक्शन में क्या सिस्टम के बाहर कोई एक्सटर्नल फोर्स है क्या? है, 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 यानी कि एफ एक्सटर्नल यहां पर क्या है, प्रेजेंट है, जो कि किसके बराबर है, एफ के बराबर। जैसे एफ एक्सटर्नल है हमको पता है कि ए सी एम होगा, और ए सी एम का फॉर्मूला क्या होता है, पिछले लेक्चर में हमने प्रूफ किया था स्प्रिंग के रास्ते, क्या है, it is always जो नेट एक्सटर्नल फोर्स लग रहा हो divided by total mass, net external force divided by total mass. से, ये Centre Of Mass का जो एक्सेलरेशन होता है वो सीधे सीधे नेट एक्सटर्नल फोर्स पर निर्भर करता है। कौन है यहां पर, यहां पर है एफ। टोटल मास क्या है, M one plus M two, क्योंकि स्प्रिंग तो मासलेस हम लोग मानते हैं, तो ये आ जाएगा M one plus M two, यानी कि देखो ए सी एम जो है ना आ गया ये F M one M two, सब कैसा है, कांस्टेंट। जब कांस्टेंट होता है काइनेमेटिकल इक्वेशंस लगाते हैं, डिस्प्लेसमेंट टाइम में पूछा है इन टाइम टी क्या, तो बोलेंगे भाई हम लोग को पता है S equal to U T plus half A T square, ठीक है, लिख दिए। Centre of mass, centre of mass, centre of mass, A C M आ गया, आफ्टर टाइम टी पूछा है, ठीक। यूसीएम क्या है, क्या सवाल के अंदर दे के रखा है क्या कि ये इनिशियली जो है कुछ मीटर पर सेकेंड से चल रहा है, ये कुछ चल रहा है, नहीं। तो सिर्फ जब एफ दिया हुआ रहता है तो इसका मतलब क्या है, इनिशियली दिया नहीं है कितना से, तो हम लोग क्या मानेंगे, रेस्ट में था इनिशियली, ये भी रेस्ट में, ये भी रेस्ट में, हेंस Centre Of Mass जो हो जाएगा इनिशियल वेलोसिटी क्या हो जाएगा, जीरो। पता चल रहा है बच्चों, अगर देता ना कितना कितना से चल रहा है तो हम लोग यहां निकालते हैं, ठीक। तो क्या बोलेंगे, ये हो गया जीरो। क्यों, सिंस you C M जो है ना M one U one plus M two U two करके निकालोगे तो जीरो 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 खत्म हो गया। हेंस ये आ रहा है हाफ। ए सी एम क्या है भाई, this is F divided by M one plus M two I into क्या हो जाएगा टी का होल स्क्वायर, ठीक।
तो इससे रिलेटेड जो है ये सवाल हो गया, समझ में आ रहा बढ़िया से। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखो ये एच सी वर्मा सर का ही सवाल है, है ना, बुक में, बहुत अच्छा सवाल, लेकिन एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा हम लोग ना अलग तरीके से इसको विजुअलाइज करेंगे बच्चों। क्या है, मैंने बोला भी था कि कोई एक ट्रे है, ठीक है, उस पर एक आइस क्यूब रखा हुआ है। देखो a cubical block of ice, तो अगर लेंथ एल है तो लेंथ ब्रेड्थ हाइट क्यूब है ना, सारे चीज क्या होगा, एल एल एल, ठीक। एक क्यूब जो है cubical block of ice of mass M है, edge length L is placed in a large tray, point to be noted. कैसा ट्रे है भाई, लार्ज ट्रे है, हाँ, of mass capital M. If the ice melts, अब यहां पर आइस जो है ना पिघलेगा, पिछला लेक्चर में नहीं पिघला था <laughs> पिघला था लेकिन वहां पर ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं था, ठीक है। देखो यहां क्या, if the ice melts how far does centre of mass of the system, कौन, ice plus tray come down. Centre of mass पूरा सिस्टम का जो है कितना नीचे आएगा हमको वो बताना है, ठीक है। देखो यहां पर सवाल में बोला है जी के बारे में, नहीं, तो एक सवाल ऐसा भी आता है जब ग्रेविटी प्रेजेंट ना हो, बोल देता है सवाल में, इसमें नहीं बोला, इसका मतलब ग्रेविटी प्रेजेंट है। तो हम लोग करेंगे क्या, बोलेंगे सिंस देखो क्या है, ये तो ट्रे है, तो भाई ट्रे है ये सॉलिड चीज है, जहां इसका Centre Of Mass होगा सरफेस पर रखा हुआ है, ठीक है, लेट यहां है ना मिडिल पॉइंट में Centre Of Mass है, फाइनली भी देखोगे ये कहां रहेगा, यहीं रहेगा। यानी कि ट्रे का अगर हम बात करें ना तो no change, no change in its centre of mass, ये तो समझ में आता है, ठीक है। अगर हम आइस क्यूब का बात करें, अभी ये एम ब्लॉक इस तरह से सॉलिड है तो रखा हुआ है, ठीक है। बच्चों समझना, अगर आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देखो अंदर घुस करके समझता हूं, ठीक है। अगर इसी को हम सिस्टम मानते हैं तो क्या बोलेंगे, बाहर से जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा इस पर जो टोटल, वो है mg, वो एक्सटर्नल हो गया। ये जो सरफेस है ट्रे वाला, ये इस पर जो लगाएगा एक नॉर्मल रिएक्शन, पता है ना एक्शन रिएक्शन पेयर लगेगा, ये दोनों मिल करके बैलेंस किए हुए है इस क्यूब को, सॉलिड है जिसमें क्यूब है पूरा, पिघला हुआ नहीं है तो, तो mg और एन दोनों बैलेंस्ड है इसलिए यहाँ पर है, तो वर्टिकल डायरेक्शन में भी इस पर क्या है, नेट फोर्स जीरो, ठीक। लेकिन जब ये पिघलेगा होगा क्या, सोचो, जैसे ये पिघलेगा तो सॉलिड जो है लिक्विड बनने लगेगा, लिक्विड। और सोचो जरा सा कोई सॉलिड चीज किसी सरफेस को दबा रहा हो तो कितना फोर्स से दब रहा है ना, ये हमको फील आता है। लेकिन भैया वो सॉलिड चीज जो है हार्डनेस अचानक वो लिक्विड होने लगे तो जो दबने वाला है यहाँ दोनों के बीच में जो दब रहा होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर का, Newton's law of motion lecture number one सब अच्छा से याद आ रहा होगा, एक्शन रिएक्शन पेयर दोनों के बीच में जो नॉर्मल रिएक्शन होगा वो क्या होगा, ज़्यादा होने लगेगा कि कम होने लगेगा?
सोचो सॉलिड चीज ज्यादा कस के दबा रहा है बच्चों कि लिक्विड ज्यादा कस के दबाएगा? नहीं लग रहा है कि दबने वाला फोर्स धीरे धीरे कम होने लगेगा, लिक्विड बनने लगा तो, यानी ये बनने लगा भैया लिक्विड लिक्विड लिक्विड। तो हम कह सकते हैं एमजी जो है पूरा मास वो तो वही लग रहा है, लेकिन सिंस मेल्ट जब होने लगेगा तो यहाँ पर जो दोनों के बीच में कंप्रेशन वाला जो है वो फोर्स क्या होने लगेगा, कम। हेंस नॉर्मल रिएक्शन क्या होने लगेगा, कम होने लगेगा। कब? व्हेन आइस मेल्ट्स, या मेल्ट जब होने लगेगा तो, ठीक है। सोचो क्या है, एमजी वही लग रहा है इस पर, एन कम होने लगा तो हम लोग बोले नेट जो है डाउनवर्ड फोर्स क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। एन कम होने लगा तो एन विल बिकम क्या है, लेस देन क्या हो जाएगा, एमजी। और इनिशियली देखोगे जब मेल्ट नहीं हुआ है तो एन बराबर क्या है, एमजी, दोनों बैलेंस्ड किए हुए था, लेकिन बाद में एन कम होने लगा, यानी mg तरफ greater, mg greater than N, mg है डाउनवर्ड फोर्स, यह ऊपर नेट फोर्स लग गया वर्टिकल डायरेक्शन में इस आइस के ऊपर, किधर, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग गया net external force vertical direction में, net vertically, vertical downward force, downward force जो है वो एक्ट करने लगा, वो कितना हो जाएगा, mg माइनस एन, क्योंकि पता है ये ग्रेटर वो कम, यानी जैसे ही इस पर नेट लगा तो होगा क्या, कोई भी सिस्टम पर अगर नेट एक्सटर्नल फोर्स बाहर से लग गया ना, जिधर लगेगा, बुलडोजर अगर इधर से आएगा ना तो मेरा घर को इधर लेके चला जाएगा। ये आइस क्यूब पिघलना जब स्टार्ट हुआ तो net force vertically downward direction लग गया, यानी आइस क्यूब का जहां पर ही Centre of Mass होगा ना वो एक्सेलरेट करके धड़ाक से नीचे आना चालू हो जाएगा। ये अंदरूनी रीजन है कि क्यों वो नीचे आएगा। तो ठीक है, अब लार्ज ट्रे है तो सोचो ये तो पानी बनने लगा तो ये है ना सरफेस पर जाने लगेगा। जब भी फिजिक्स में बोले लार्ज तो इसका मतलब समझ लो एक हज़ार किलोमीटर लंबा है। <laughs> पूरे एक ही बार में फिजिक्स समझ में आएगा। अब एक हज़ार किलोमीटर लंबा ट्रे होगा, भैया थोड़ा सा पानी है, जब पिघलेगा तो नहीं लग रहा एकदम पतला सा लेयर, एकदम थिन लेयर जो है पानी पूरा फैल जाएगा। तो होल पानी का अब Centre of Mass कहाँ आप बोलोगे, सोचो तो पूरा पानी का Centre of Mass अब कहाँ बोले, ए भैया एकदम सरफेस पर ही है, यानी कि Centre of Mass कहेंगे जस्ट यहीं लाई करने लगेगा। कहाँ लाई करने लगेगा, यहाँ। तो इनिशियली है पूरा ब्लॉक का Centre of Mass यहाँ एग्जैक्ट क्यूब का मिड पॉइंट में, यानी कितना डिस्टेंस पर था, एल बटे टू पर, दिस इज इनिशियल। जब पिघल जाएगा तो इसका क्यूब का जो Centre of Mass है वो आ गया यहां, ट्रे का नो चेंज, ठीक। वाई एक्सिस में हो रहा है, ऊपर हम लोग पॉजिटिव लेते हैं नीचे नेगेटिव लेते हैं, यानी बोलेंगे आइस क्यूब का देखोगे तो Centre of Mass ऑफ, ठीक है ऐसे centre of mass of ice cube क्या हो जाएगा, shifts downward, shifts downward by कितना डिस्टेंस, एल बटे टू। तो बोलता है क्या हमसे कि पूरा सिस्टम का जो है ना Centre of Mass किधर चेंज करेगा, ठीक है। तो पूरा मतलब ये पूरे सिस्टम का Centre Of Mass जो होता है वो कितना चेंज करेगा, नीचे आएगा कि नहीं आएगा, तो हमको पता है कोई भी दो ब्लॉक अगर हो, इसका Centre Of Mass यहाँ, इसका Centre Of Mass यहाँ, दोनों ऊपर चल जाए तो Centre Of Mass ऊपर, दोनों नीचे आ जाए Centre Of Mass नीचे, एक रेस्ट में हो एक नीचे आ गया, यानी फाइनली पता है किधर आएगा, नीचे ही आएगा, है ना। तो हम लोग निकाल लेते हैं, जानते हैं वाई सी एम कैसे निकालेंगे, कितना चेंज होगा Centre Of Mass का, तो बोलेंगे M one delta Y one plus M two delta Y two divided by M one plus M two, क्या हो जाएगा M one plus M two, है ना। कितना चेंज होगा हमको निकालना एम वन, लेट इसको बोलते हैं आइस क्यूब को, इसको बोलते हैं किसको, ट्रे को। आइस क्यूब को क्या है, मास है छोटा एम और चेंज टोटल, तो बोले टोटल कितना, जहां था वहां से एल बटे टू नीचे आ गया था, क्या बोलोगे माइनस एल बटे टू। ये जो लाइन मैंने बोला पार्ट वन देखा हुआ होगा बच्चों तो आपको समझ में आ गया होगा। फाइनली कहीं भी रहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आया कितना नीचे या ऊपर वो देखो, नीचे आया। Plus mass of the tray, उसका Centre Of Mass को चेंज हुआ क्या, नो चेंज, गया, divided by M plus M, ये हो गया delta Y C M. Hence delta Y C M देखोगे क्या हो जाएगा, ये माइनस एम एल बटे टू और ये हो जाएगा एम प्लस एम, ठीक है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट सवाल। एच सी वर्मा सर क्या किए हैं ना, आ, वो सॉल्व किए हैं इस सवाल को, ठीक है, लेकिन जो है ना इस तरीके से क्या किए हैं, वो क्या किए हैं बच्चों, है ना, वो भी मैं एक बार हिंट देता हूँ आप लोग को। वो कहीं एक ओरिजिन माने, लेट यहाँ है इनिशियली, लेट इसका यहाँ है, फिर इनिशियली Centre Of Mass निकाले वो फॉर्मूला से M one Y one plus M two Y two, finally निकाले दो पार्टिकल का Centre Of Mass, फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट किए, तो थोड़ा क्या ना थोड़ा सा लेंदी हो जाता है एक्सप्लेनेशन। अगर हम लोग चेंज कर दें तो क्या है, एक तो जल्दी भी बन जाएगा, ठीक। तो आप जिधर से भी देख सकते हो, जो आपको कंफर्टेबल लगे आप इधर से बना लो, क्योंकि सारा चीज़ हम लोग इधर से सॉल्व कर रहे हैं, ठीक। तो ये रहा यहाँ पर motion of centre of mass पूरे तरह से क्या होता है बच्चों, अच्छे तरीके से कंप्लीट। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम, फिर एक्सप्लोजन रिलेटेड है और उसके बाद कोलिजन। तो अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.